तो welcome है दोस्तों, नमस्कार है आप सभी का और गुड मॉर्निंग भी। चलिए आज हम लोग बात करने वाले हैं AEC paper English के बारे में, ठीक है, जो कि semester-3 में पूछा जाता है। AEC paper English semester 3 और AEC semester 1 में भी हो सकता है, 2 में भी हो सकता है, ऐसा ज़रूरी नहीं कि semester-3 में ही है, केवल 1 और 2 में भी है, ठीक है। तो हम लोग बात करेंगे semester-3 AEC paper में, और ये आपका स्पेशली बात करें तो किसी भी यूनिवर्सिटी में काम देगा, बट स्पेशली RANCHI UNIVERCITY और नीलांबर पीताम्बर यूनिवर्सिटी साथ में जितने भी उसके, अ, ऑटोनॉमस कॉलेज हैं उन सभी के लिए, ठीक है। प्रोफेसर गेस पेपर से देख रहे हैं, तो जो लोग गेस पेपर नहीं खरीदें खरीद लीजिएगा। आज हम लोग देखने वाले हैं गेस पेपर में, अ, कि किस टाइप से क्वेश्चन दिया गया है, ठीक है। और फिर वीडियो के एंड में मैं सब कुछ आपको दे भी दूंगा, लेकिन आप लोग गेस पेपर खरीद लीजिएगा ऑफलाइन भी। ऑनलाइन केवल पढ़ने से मतलब होता है ना कि जब आप खाली हो ना तो ऑफलाइन ही पढ़ने की कोशिश करें, क्योंकि इसमें आँख का भी सेफ्टी होगा आपका, ठीक है। बाकी ऑफलाइन ज़्यादा इफेक्टिव होता है ऑनलाइन पढ़ाई से मुकाबले, ठीक है। चलिए तो देखते हैं, यह पूरा का पूरा आपका 5 भागों में बांटा गया है, 5 चैप्टर में, ठीक है। वो पांचों यूनिट किस टाइप से है वो मैं बता दूंगा। साथ में हम लोग जानते हैं यहाँ पे, तो ये जो 5 यूनिट में बांटा गया है ये आपका 75 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा एग्जाम में, ठीक है। इसमें 1 मार्क्स वाले 5 क्वेश्चन आएंगे, 5 मार्क्स वाले 2 क्वेश्चन आएंगे। ये हो जाएगा ग्रुप ए जो कि 15 मार्क्स का होगा, एंड ग्रुप बी रहेगा 15 मार्क्स वाले किन्हीं 4 प्रश्नों का आंसर करना होगा, 6 को क्वेश्चन आएगा, 4 को का आंसर कीजिएगा तो 15 चौका 60 मार्क्स, यानी कि कुल मिलाकर 75 मार्क्स का एग्जाम होगा और इसमें 30 नंबर लाना होगा पास करने के लिए, ठीक है। ये हो गया आईसी पेपर का। अब देखते हैं तो यहाँ पे जो दिया गया है सभी को सबसे पहले चैप्टर दिया गया है, पढ़ना है उसको, उसके बाद short answer type question and long answer type question, ठीक है। चलिए देखते हैं, जैसे कि हमारा यहाँ पे चैप्टर 1 है और पैराग्राफ, इसमें आपको क्या क्या पढ़ना है तो पैराग्राफ राइटिंग, ठीक है। इसमें है पैराग्राफ राइटिंग में कि राइटिंग आपका शॉर्ट पैराग्राफ आएगा ऑन गिवन सब्जेक्ट, तो सब्जेक्ट दे दिया जाएगा, उनमें से शॉर्ट पैराग्राफ हो सकता है। देखिए सबसे पहला है हमारा ये जानना है कि यहाँ पे पैराग्राफ को लिखना कैसे है, इंट्रोडक्शन टू पैराग्राफ राइटिंग, ठीक है। पैराग्राफ राइटिंग का परिचय जानिए सबसे पहले, फिर स्ट्रक्चर क्या होता है वो जानना है, ठीक है। किस तरह से उसका संरचना बनाएंगे, कहाँ पे मिड भाग रहेगा, कहाँ पे लास्ट में क्या लिखना है, कंक्लूजन कहाँ लिखना है, ठीक है। फिर आपका what makes a paragraph very good, कैसे अपने पैराग्राफ को बहुत अच्छा बनाएंगे, ठीक है। एग्जाम्पल ऑफ अ पैराग्राफ, उसके बाद यहाँ पे आपको एग्जाम्पल देके बताया गया है।
ठीक है, एग्जाम्पल देके बताया गया है और एक दो एग्जाम्पल नहीं, बहुत सारा एग्जाम्पल है। उसके बाद आपको शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। जब पढ़ लीजिएगा तो फिर आपको शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, जैसे कि what is a paragraph, paragraph क्या है, ठीक है, तो इसका आंसर है कि a paragraph is group of sentence. Paragraph जो है वाक्यों का समूह है that focus on one main idea, जो किसी एक विशेष मुद्दे पे इंगित करती है, ठीक है। इसी तरह से आपको अपने स्तर पे घर पे प्रश्नों का question answer करना है। बाकी PDF तो मैं दे ही दूंगा, लेकिन आपको घर में भी करना है, ठीक है। ऑनलाइन का उपयोग आप तभी करें जब आप घर पे ना हो, बाहर में कहीं पे हो, बुक वगैरह ना हो, उस टाइम पे करें, ठीक है। और ऑफलाइन का उपयोग तब करें जब आप घर में हो तो ऑफलाइन पढ़ें, बाकी ऑनलाइन मैं आपको गाइड करता रहूँगा। चलिए, ठीक है। aec English के बाद आपका लॉन्ग आंसर टाइप इसी में आता है अगर, ठीक है, पैराग्राफ से related long answer type question. और ये जो लॉन्ग आंसर टाइप है ये आपके पंद्रह मार्क्स वाले क्वेश्चन रहेंगे, फिफ्टीन मार्क्स वाले, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन दे दिया गया है। आगे देख लेते हैं तो कुछ यहाँ पे एग्जाम्पल भी हैं, जैसे अब मैं आपको एग्जाम्पल दिखाने जा रहा हूँ, ठीक है। जैसे यहाँ पे राइट अ पैराग्राफ ऑन, बहुत सारे टॉपिक आ सकते हैं कि write a paragraph on important time management के बारे में आ सकता है कि स्टूडेंट को टाइम मैनेजमेंट करना चाहिए, ठीक है। कौन से टाइम पे क्या काम करें ज़रूरी है यार, विदाउट टाइम मैनेजमेंट नहीं रहेगा ना तो आप अच्छे से पढ़ नहीं पाएंगे। फिर दूसरा हमारा टॉपिक है कोविड नाइन्टीन लॉकडाउन के टाइम में भारत की स्थिति क्या थी, India and impact on Indian economy, ठीक है। कोविड नाइन्टीन में भारत की अर्थव्यवस्था पे क्या प्रभाव पड़ा, भारत की स्थिति क्या थी, ठीक है। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे use of online resources and e learning overlapping traditional educational method, ठीक है। यानी कि जो हमारा पारंपरिक शिक्षा व्यवस्था है और वर्तमान का ऑनलाइन एजुकेशन है, इसमें क्या अंतर है, क्या खास बातें हैं, क्या बुराइयां हैं, इन सबको लिखना है, ठीक है। फिर आपका effective COVID nineteen lockdown in social life and feelings of social, जितना भी आइसोलेशन है, इन सब के बारे में, ठीक है। आप लोग पढ़ लीजिएगा। टोटल यहाँ पे जो दिए गए हैं आइडिया वो दिए गए हैं आपके ग्यारह को। अपने स्तर पे भी कुछ करना है, जैसे साइंस के बारे में हो सकता है, एनवायरमेंटल के बारे में हो सकता है, ठीक है। आगे देख लेते हैं। फिर आता है हमारा चैप्टर टू, और चैप्टर टू में आपका जो है ये है आपका स्टोरी राइटिंग, ठीक है। पहला है पैराग्राफ राइटिंग, दूसरा है स्टोरी राइटिंग। सबसे पहले आप लोग एगो कॉपी लीजिएगा, कॉपी में सबसे पहले चैप्टर का नाम लिखिएगा, ठीक है, पैराग्राफ राइटिंग वाला। फिर आपका चैप्टर नंबर टू लिखिएगा, उसके बाद एक एक चैप्टर पढ़िएगा। पहले चैप्टर बनाइए खुद से, क्या क्या पढ़ना है वो, ठीक है। इसमें क्या पढ़ना है स्टोरी राइटिंग में, तो इसमें आपको पढ़ना है एक मिनट यार, क्या है छत में देख लेते हैं थोड़ा सा। चलिए, तो क्या है ना कि कबूतर लोग ना खाने लगता है, गेहूँ सूखने दिए हैं उसी को यार, और मम्मी माँ बोली कि अच्छा से देखना, ठीक है, नहीं तो पता चला कि दस किलो गेहूँ दिए आठ किलो हो गया है। तो यहाँ पे हमारा है स्टोरी राइटिंग। इसमें आपको constructing readable stories from the given outline. देखिए आपको जो स्टोरीज दिया जाएगा, ठीक है, और इन्हीं सबसे क्वेश्चन आएगा। देखिए यहाँ पे सबसे पहले है कि salient feature of good story, ठीक है, एक अच्छी स्टोरी की क्या क्या विशेषताएं होती हैं, बस पहले थोड़ा सा इतना सा पढ़िए, उसके बाद यहाँ पे short answer type question answer है, ठीक है। उसके बाद शॉर्ट आंसर टाइप के बाद आपका आता है long answer type question answer, ठीक है, और ये आपको कुछ इस टाइप से आएगा, जैसे एक कहानी दे देगा, ठीक है, और कहानी में आपको ये खाली स्थान भी दे दिया जाएगा और खाली स्थान को भरना रहेगा, ठीक है। आपको ये सभी घर में प्रैक्टिस करना है, मैं केवल आपको बता ही दूंगा क्योंकि मुझे भी तैयारी करना होता है अपना एग्ज़ाम वगैरह का, ठीक है, और काम भी होता है यार, तो मैं एक एक करके क्लास नहीं ले पाऊँगा फ़िलहाल, जब तक कि आ, मतलब चलिए अभी टाइम लगेगा, लगभग एक साल भी टाइम लग सकता है डिटेल में क्लास लेने के लिए, ठीक है, ना भी ले सकूं क्योंकि जब खाली टाइम नहीं मिलेगा ना और कहीं पे अच्छे से सेटल नहीं हो जाइएगा तब तक से क्लास लेना इसी तरह से चलेगा, एक घंटा दो घंटा जो भी टाइम मिलेगा आप लोग को दूंगा, ठीक है। अगला है हमारा यहाँ पे तो है एक्सप्लेशन सॉरी एक्सपेंशन। इसमें है आपका एक्सपेंडिंग सेंटेंस और शॉर्ट पैसेज इनटू पैराग्राफ। देखिए इसमें आपको क्या क्या देगा, तो देखिए पहला इंट्रोडक्शन टू एक्सपेंशन, हम लोग बोलते हैं ना कि विस्तार से लिखिए, पल्लवन कीजिए, संक्षेपण कीजिए, बस वही वाला है, ठीक है। एक्सपेंशन करना है, समरी करना है, ठीक है, आपको दे देगा कोई पैसेज वगैरह और बोल देगा इसका एक्सपेंशन कीजिए, और फिर यहाँ पे ओरिजिनल सेंटेंस वगैरह है, फिर शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, देन आपका यहाँ पे लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, ठीक है। जैसे लॉन्ग आंसर टाइप को ज़्यादा फोकस कीजिए, सपोज दैट यहाँ पे बोल रहा है कि इमेजिन कीजिए, ठीक है, मान लीजिए कि you are sorry you have a sentence that read, ठीक है, आप एक सेंटेंस को रीड कर रहे हैं, imagine you have a sentence that reads, ठीक है, the industrial revolution, industrial revolution पढ़े ना, औद्योगिक क्रांति, had a profound impact on society, ठीक है, तो समाज में इसका क्या प्रभाव पड़ रहा है, इन सब के बारे में आ जाता है इसी तरफ से, ठीक है। आगे देख लेते हैं, तो ये सभी जो भी है आपको पढ़ना है और इसी तरह से आएगा आपके भी एग्जाम में, ठीक है।
नेक्स्ट है आपका यहाँ पे फोर नंबर, तो इसमें है आपका paraphrasing, paraphrasing short poems and stanza वगैरह आएगा, ठीक है। या तो पोएम आएगा या फिर स्टेंजा आएगा, दो में से कोई एक आर आ जाएगा, ठीक है। देख लेते हैं तो यहाँ पे क्या क्या है, जैसे आपका है क्लोज रीडिंग है, रीराइटिंग है, ठीक है, पैराग्राफ टेक्निक्स क्या क्या होते हैं उन सबको जानना है, तो यही सब है। उसके बाद आपका शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन आएगा यहाँ पे, फिर आपका लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन। और एक चीज़ ये वाला यहाँ पे समझना ज़रूरी है थोड़ा सा, ठीक है, कि ओरिजिनल वर्जन कैसा होता है, ठीक है, और फिर आपको यहाँ पे पैराग्राफ वर्जन जान लेना है, ठीक है, कि पैराग्राफ किस तरह से लिखते हैं, नहीं तो मतलब एक लिखने का ढंग होता है ना, वो आपको सीखना है इसमें, ठीक है। यहाँ पे दे दिया गया है, देख लीजिए। और इसके बाद आपका शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन जो कि वन मार्क्स वाले रहेंगे, एंड then आपका लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, काफ़ी बड़ा चैप्टर है ये वाला, तीसरा वाला, ठीक है। ये लॉन्ग आंसर टाइप यहाँ से शुरू होता है। इसमें देखिए किस टाइप से आएगा लॉन्ग आंसर टाइप में। सपोज दैट यहाँ पे दिया गया है ओरिजिनल पोएम और यहाँ पे बोल दिया गया है कि a stopping by woods on snow evening by Robert Frost, ठीक है। तो रॉबर्ट फ्रॉस्ट बहुत फेमस है, यहाँ पे दे दिया गया है ये वाला, और आपको इस टाइप से क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। आपको मैं एक दो को प्रीवियस ईयर question paper दिखा दूंगा, तब जाके अच्छा से क्लियर हो पाएगा कि क्वेश्चन वास्तव में किस टाइप से आते हैं। आगे देख लेते हैं तो फिर है आपका एसे राइटिंग, ये आपका इजी है, ठीक है। ये जो तीसरा वाला था वो थोड़ा सा टफ था, ये आपका इजी है एसे राइटिंग, निबंध लेखन। इसमें आपको सबसे पहले है ओवरव्यू, ठीक है, एसे राइटिंग कैसा होता है, what is in essay, what is an essay, एक एसे क्या होता है, एक निबंध क्या होता है, ठीक है। और इसके बाद आपको शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है एंड then फिर लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, ठीक है। लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में किस टाइप से आएगा, सपोज दैट यहाँ पे क्वेश्चन आ गया है आपका पंद्रह मार्क्स का कि how how should a student practice essay writing, और यहाँ पे यहाँ पे आपको आंसर करना है कि एक की पॉइंट्स टू रिमेंबर, सबसे पहले क्या क्या पॉइंट्स होने चाहिए वो रिमेंबर करने हैं। हालांकि यहाँ पे देखिए बहुत कम शब्दों में किया गया है, इतना कम शब्दों में आपको नहीं करना है, आपको ज़्यादा करना है, ठीक है। पंद्रह मार्क्स का क्वेश्चन आएगा तो कम से कम एटलीस्ट दो खड़ा पन्ना में कम से कम आंसर करना ही है, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पे देखिए दूसरा क्वेश्चन आ जाता है कि how to write an essay on an unfamiliar topic, ठीक है। जो फैमिलियर मिलता जुलता टॉपिक नहीं है उसमें कैसे लिखिएगा, ये सब कुछ आपको यहाँ पे जानना है। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट, तो अगला आता है हमारा यहाँ पे कहाँ गया यार, कितना धीरे धीरे है। हम्म, ये आपका सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट से क्वेश्चन यहाँ पे शुरू होता है, ठीक है। तो ग्रामर की ओर बढ़ते हैं और यूनिट टू आपका यहाँ शुरू होता है। यूनिट टू में आपका ग्रामर है, इसमें आपको सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के बारे में पढ़ना है, ठीक है। सबसे पहले concept of subject verb agreement क्या होता है ये जान लेना है, ठीक है। और हो सके अगर नया समझ में आए तो आप लोग एक दो को वीडियो देख लीजिएगा सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का, ठीक है, क्योंकि यहाँ से भी आपके लगभग पाँच मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। फिर आपको यहाँ पे मॉडल्स के बारे में देखना है, ठीक है। ऑनलाइन आप लोग पढ़ लीजिएगा, मॉडल्स पढ़ना है, using appropriate modal in sentence. तो देखिए मॉडल्स पढ़े ही होंगे आप लोग बचपन में भी, can, could, should, may, might, shall, should, will, would, must, ought, ठीक है। कहाँ पे किसका यूज होता है ये मॉडल्स आप लोग पढ़िएगा, ठीक है। चाहिए अवश्य चाहिए, ठीक है। तो बचपन में पढ़ते थे ना, यू शुड रीड, नहीं यार नहीं, तो क्या कीजिएगा, you should read and write. चलिए नेक्स्ट है आपका शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन यहाँ पे है, जैसे कि what is the modal use for a strong obligation. देखिए हम लोग कहते हैं ना कि आपको ये अवश्य करना चाहिए, मस्ट वो लगा देते हैं, ठीक है। मस्ट मतलब एकदम ज़रूरी है भाई, ठीक है। उसी तरह से अगर आप किसी का आदर देके बुलाना चाहते हैं तो मे का यूज करते हैं। Suppose that may I know your name, आपका नाम क्या है, ठीक है। और वहीं पर पढ़ेंगे कैन यू, जैसे ही हम कैन बोल देते हैं तो वो हो जाता है दोस्त लोगों के लिए, जबकि मे का यूज जो होता है वो आपका आदर सूचक होता है। तो ये सारी चीज़ें आपको जाननी है, ठीक है। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट, तो ये पढ़ लेना है, मॉडल्स पढ़ना है और सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, ये दोनों आपके ग्रामर के टॉपिक हैं, ठीक है। और तीसरा है आपका पॉजिटिव डिग्री, कंपैरेटिव डिग्री, मतलब डिग्री के बारे में पढ़ना है। और ये डिग्री तो मुझे बहुत अच्छा लगता था, हालांकि जैसे बोलते हैं ना गुड बेटर बेस्ट, ठीक है। और ये आपके इंग्लिश को जब आप बोलेंगे किसी के सामने you are better than me, ठीक है, बोलते हैं तो बहुत अच्छा लगता है, अरे वाह क्या अच्छा बोल रहा है। <laughs> लेकिन चलिए हिंदी और इंग्लिश क्या जो है यार, एक भाषा होता है ना हम लोग का देश का, चाहे हिंदी को ही रखिए चाहे इंग्लिश को ही रखिए भाई। और धीरे धीरे आने वाला जो समय है पचास साल बाद, मुझे लगता है कि जैसा माहौल चल रहा है हमारे लोग के, मतलब अगर हिंदी मीडियम को छोड़ दीजिएगा ना तो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे मैक्सिमम नाइन्टी परसेंट बच्चे जो है इंग्लिश में ही अपना कन्वर्सेशन करते हैं with teacher and with other friends, ठीक है, एंड जितने भी होते हैं उनके कलीग्स वगैरह। तो हिंदी मीडियम ही हिंदी को बचा के रखा, अदरवाइज नदियाँ पार है, ठीक है। चलिए तो आने वाले पचास साल में हम लोग का देश या तो हिंदी में कन्वर्ट हो जाएगा पूरी तरह से, चाहे इंग्लिश में, क्योंकि अब बहुत बड़ा रिवोल्यूशन होने वाला है, ठीक है। चलिए यहाँ पे हमारा positive degree, comparative degree and superlative degree, ठीक है। पॉजिटिव डिग्री देखिए तीन गो डिग्री का फॉर्म होता है, तो यहाँ पे जैसे ई आर लगाया जाता है कंपैरेटिव में और ई एस टी लगाया जाता है सुपरलेटिव में। जैसे हम लोग बोल देते हैं लॉन्ग, ठीक है, L O N G long, long, long मतलब लंबा। अब आता है longer, L O N G E R, E R लगा दीजिए तो हो जाएगा हमारा लॉन्ग, लॉन्गर मतलब ये जितना लंबा है उससे ज़्यादा लंबा, लॉन्ग लॉन्गर मतलब उससे ज़्यादा लंबा, लॉन्गेस्ट मतलब सबसे ज़्यादा लंबा, ठीक है। और वहीं पे हम लोग बोलते हैं गुड, बेटर, बेस्ट मतलब अच्छा, उससे अच्छा, सबसे अच्छा, ठीक है। वहीं पे बोलेंगे आ, होता है ना और भी, जैसे क्या बोलेंगे शॉर्ट, शॉर्टर, शॉर्टेस्ट मतलब छोटा, उससे छोटा, सबसे छोटा, ठीक है। तो डिग्री में बहुत सारे जगह पे आ, रूल फॉलो नहीं होता है, कुछ स्पेशल वर्ड होते हैं वो आपको जानने हैं, ठीक है। फिर आपको शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन कर लेना है डिग्री के। तो डिग्री पढ़िएगा तो आपको रियल लाइफ में भी काम देगा ये, ठीक है। हालांकि मैंने ट्वेल्थ में ही एक बार पढ़ा था, थोड़ा सा बस एक दो घंटा, उसके बाद और नहीं पढ़ा हूँ यार। आगे देख लेते हैं। तो फिर आपका यहाँ पे सिंथेसिस ऑफ सेंटेंस, और यहाँ पे जानना है कि combination of two small, two simple sentence into one sentence, जैसे दो सेंटेंस का आप कैसे जोड़ के एक कर दीजिएगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे है कि Ram was a intelligent boy, और फिर यहाँ पे लिखा रहेगा कि ही, वह डेली स्कूल जाता है, ठीक है, ही गोज स्कूल डेली, मतलब और सेंटेंस को ऐड करने दे देगा, ठीक है। तो एंड और, और हैंस देयरफॉर, इस तरह से करके आपको सेंटेंस को ऐड करना है, ठीक है। हो सकता है दे देगा बहुत सारा, दो को सेंटेंस जनरली देता है और आपको ऐड करने बोलता है कि इन दोनों को सेंटेंस को मर्ज कीजिए, ठीक है, कंबाइन कीजिए। आगे देख लेते हैं। तो नेक्स्ट आपका यहाँ से लगभग और क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है, और नहीं है क्वेश्चन, ठीक है। अंतिम आता है आपका साउंड ऑफ इंग्लिश। तो जितने भी साउंड्स होते हैं इंग्लिश, जैसे ऑनर को ऑनर बोलते हैं, कोई कोई ऑनर बोलता है, कोई ऑनेस्ट बोलता है, कोई हॉनेस्ट बोलता है, ठीक है। तो ये सारे जो साउंड्स होते हैं इंग्लिश में वो आपको जान लेने हैं। बाकी मेरा इंग्लिश वेल नहीं है, ठीक है, तो मैं बस इंग्लिश में एवरेज स्टूडेंट रहा हूँ, क्योंकि मैंने इंग्लिश को आफ्टर ट्वेल्थ पढ़ना शुरू किया था। टेंथ तक तो मैं खोरठा लेके पढ़ता था यार, हिंदी मीडियम में हम लोग को वही अच्छा था, था मतलब इंग्लिश का मास्टर भी नहीं रहता था, तो पढ़ो सब कोई खोरठा लेके इंग्लिश। आफ्टर ट्वेल्थ जब मैं लगा कि नहीं इम्पोर्टेंस है भाई इंग्लिश, तब मैंने इंग्लिश वगैरह देखना शुरू किया। इवन यहाँ तक कि इंग्लिश पढ़ना भी मैंने ट्वेल्थ में ही सीखा है, ठीक है। तो आ, मुझे लगता है आप लोग मुझसे ज़्यादा ही बेटर होंगे इंग्लिश में, ठीक है, भले किसी सब्जेक्ट में हो या ना हो, लेकिन इंग्लिश में आप हमसे ज़्यादा बेटर होंगे, ये मैं एक्सपेक्ट करता हूँ आपसे। तो आप लोग अच्छे से कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी PDF मैं दे रहा हूँ, और जो लोग गेस पेपर नहीं खरीदें खरीद लीजिएगा, ठीक है, हर जगह अवेलेबल है आपका।
और एग्जाम से पहले मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी करवा दूंगा, साथ ही प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अपलोड कर दिया है एंड और एक दो को बचा है उसको भी अपलोड कर दूंगा, ठीक है। Thank you, bye. जो भी है मैं खोल के बोलता हूँ आप लोगों के साथ भी अपने दोस्त के समान। ओके भाई, ठीक है। और हाँ, अगर कोई दोस्त हो तो उन, उन तक इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। और एक चीज़ इंपॉर्टेंट बात कि आपका एक पेपर होगा सेक का पेपर, ठीक है, एलिमेंट्री कंप्यूटर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, उस पर सबसे ज़्यादा फोकस कीजिए क्योंकि वो एग्जाम ऑब्जेक्टिव आएगा, बाकी सभी सब्जेक्टिव आएगा। सब्जेक्टिव को आप लिख के पास कर सकते हैं, लेकिन ऑब्जेक्टिव में तो भाई एक्यूरेसी के साथ आंसर करना होगा। इसलिए एलिमेंट्री कंप्यूटर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का इंपॉर्टेंट जितना भी है सब क्वेश्चन नोट करते चलिएगा। डेली शाम को मैं एक क्लास देता हूँ, उस पर वो सब्जेक्ट डेली पढ़िए, कोई सब्जेक्ट पढ़िए या ना पढ़िए वो पढ़ना है क्योंकि उसमें आप फेल कर सकते हैं, ठीक है। बाकी किसी भी सब्जेक्ट में उतनी कैपेसिटी नहीं है कि आपको फेल करा दे, केवल उसी में एक कैपेसिटी है कि आपको फेल कराने की क्षमता रखता है, ठीक है। तो जो रखता है भाई उसको ध्यान देना पड़ेगा। Okay bye.